दोस्तु हमारे चैनल घरेलू नस्के को लाइक करें, कमेंट करें, सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें दोस्तु सर्दी का सीजन आ गया है इस सीजन में सरीर को गरम रखना बहुत ही जरूरी है इसलिए इन दिनों बाजार में चिक्की, गौंध के लड़ू, मूंगफली के लड़ू बिकते हुए नजर आते हैं लेकिन क्या आपने सोचा है कि आखिर गूड और मूंगफली से बने लड़ू, खाने से क्या होता है दरसल सर्दियों में मुंगफली और गुड़ से तैयार चीजों का सेवन करने से आपकी बोड़ी गरम रहती हैं इसके अलावा यह कई बिमारियों को दूर कर सकता है गुड़ और मुंगफली का एक साथ सेवन करने से सरीर को कई लाब हो सकते हैं खासे तोर पर सर्दियों में इसके सेवन से काफी लाब होंगे आईए जानते हैं गुड़ और मुंगफली एक साथ खाने के फाइदों के बारे में सर्दी जुखाम की परेशानी करे दूर गुड़ और मुंगफली की तासीर गरम होती हैं ऐसे में सर्दियों के सीजन में इस कॉम्बो का सेवन करने से आपके सरीर की गरमाहट बनी रहती हैं साथी आपको सर्दी जुखाम की परेशानी से भी रहा दिलाने में परभावी होता है दरसल इसका सेवन करने से आपकी इम्मुनिटी बुष्ट होती है जो संकर्मन और बेक्टीरियल समस्याओं को परबावी डंग से दूर रखने में असरदार है परजनन चमता में सुधार गुड और मुंगफली का एक साथ सेवन करने से परजनन चमता में सुधार किया जा सकता है दरसल मुंगफली में सेलेनियम भरपूर रूप से मोजूद होता है वहीं गुड मेगनीसम और आयरन का काफी अच्छा सुरोत होता है जो परजनन समंदी समस्याओं में सुधार करने में आपकी मदद कर सकता है ऐसे में अगर आप परजनन चमता को बहतर करना चाते हैं तो गुड और मुंगफली का एक साथ सेवन करें बलड को करे डिटोक्सी फाई बलड को डिटोक्सी फाई करने के लिए गुड और मुंगफली का सेवन करें यह कॉंबो हीमो गुलोबिन के इस्तर में सुधार लाने में परभावी होता है इसके साथ ही यह एनेमिया से बचाने करने में परभावी है इन दोनों का एक साथ सेवन करने से आपके सरीर को कई तरह के एंटी ओक्सिडेंट प्राप्त होते हैं जो खून को सुध करने में आपकी मदद कर सकता है हड्डियों को करे मजबूत मुंग फली और गुड में केल्सियम भरपूर रूप से मुझूद होता है जो आपकी हड्डियों को मजबूत बनाने में मदद करते हैं इसके अलावा यह कोंबो, फाइबर, पोटेसियम और जिंक का इसमर्द सरोत होते हैं जो इम्मुनिटी को भी बढ़ावाद देते हैं बहतर बलड सर्कुलेशन गुड और मुंग फली का एक साथ सेवन करने से आपके सरीर में बलड सर्कुलेशन बहतर होता है दरसल इससे आपके सरीर को बरपूर रोप से एंटी ओक्सिडेंट प्राप्त होता है साथ ही यह आरन का अच्छा स्रोत माना जाता है इससे बलड सर्कुलेशन बहतर होता है पाचन में साहक सर्द्यों की दिनों में पाचन सक्ती को मजबूत बनाने के लिए गुड और मुंग फली का सेवन करें इससे कबजी अपच और एसिडिटी की समस्याओं को दूर किया जा सकता है गुड और मुंग फली का एक साथ सेवन करने से सरीर को कई लाब हो सकते हैं यह सर्द्यों की दिनों में आपके सरीर को गरम रखता है इसके अलावा कई लाब होंगे हाला कि अगर आपको इसमें से किसी से ऐलर्जी की सिकात है तो एक बार डोक्टर की सलाज जरूर लें दोस्तों अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और जादा से जादा सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बूलें